नमस्ते everyone, welcome back to Proxy Gyan. Proxy Gyan में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि प्रॉमिस किया था, आज हम current affairs Rozana सीरीज में द हिंदू न्यूज़पेपर के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को पढ़ने वाले हैं। आज का हिंदू न्यूज़पेपर ना थोड़ा सा इजी आया था। इजी मतलब आर्टिकल्स बहुत ही कम थे आज पढ़ने के लिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स तो तीन चार ही थे। तो ये भी याद रखिएगा, जब भी आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़िए। जब आप सिलेबस के अकॉर्डिंग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो ऑलरेडी आपका जो बर्डन है वो कम हो जाता है न्यूज़पेपर पढ़ने का, क्योंकि सिलेबस के हिसाब से कुछ ही आर्टिकल्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे कि आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं हमारे फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल से। यहाँ पर मैं आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट लेकर आई हूँ। सबसे पहले आप ये देखिएगा कि Proxy Gyan ने बीपीएससी की टेस्ट सीरीज लॉन्च की है, जो कि फर्स्ट ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो रही है under the very able guidance of Veronica ma'am. अब इस टेस्ट सीरीज में आपको क्या मिलेगा? अगर आप बीपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होगा सितंबर एंड में ये एग्जाम होने वाला है। और अगर आपने अपना सिलेबस कंप्लीट किया है या आप रिवाइज कर रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है टेस्ट प्रैक्टिस करना। जो भी टेस्ट आप प्रैक्टिस करते हैं वो आपकी मेमोरी को इन्हांस करता है, आपकी अंडरस्टैंडिंग को स्ट्रॉन्ग करता है। जैसे कि यहाँ पर हम देखेंगे कि बीपीएससी की जो टेस्ट सीरीज वेरोनिका मैम लेकर आ रही हैं फर्स्ट सितंबर से, उसमें आपको ट्वेंटी तो सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे और फाइव फुल लेंथ टेस्ट मिलेंगे। अब आप पूछेंगे मैम ये सेक्शनल और फुल लेंथ के बीच में डिफरेंस क्या होता है? Sectional subject wise topic wise होते हैं और जो फुल लेंथ टेस्ट होते हैं वो सारे टॉपिक्स को एक ही पेपर में कवर करते हैं। तो दोनों ही तरीके से आपकी तैयारियां वेरोनिका मैम करवाने वाली हैं। प्लस जैसे ही आप ये क्यूआर कोड देखते हैं, आप इसको अपने पेमेंट ऐप से स्कैन करेंगे और बस फोर नाइनटी नाइन बहुत ही अफोर्डेबल फीस हमने रखी है इस टेस्ट सीरीज की। आप पेमेंट जैसे ही करेंगे उसका स्क्रीनशॉट आप इस व्हाट्सएप नंबर पर हमें भेजेंगे, जहां हमारी टीम आपको private Telegram group for this test series का लिंक भेजेगी, जहां आपको एनरोल कर लिया जाएगा। तो बेसिकली इस टेस्ट में क्या होने वाला है कि आपके सारे डाउट्स को रिजॉल्व किया जाएगा, पीवाईक्यू के रिवीजन करवाई जाएगी, पीडीएफ सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, आपको फुल फ्लेजेड तैयार करवाया जाएगा बीपीएससी के आने वाले एग्जाम के लिए। तो ये हमारी टेस्ट सीरीज है, लिमिटेड सीट्स हैं, कुछ ही सीट्स बाकी हैं और परसों से ये टेस्ट सीरीज स्टार्ट है, तो हो सके तो जल्द से जल्द इसमें आप इनरोल कर लीजिएगा। शुरू करें आज का लेक्चर। देखिए हमारी क्लास के PDFs आपको हमारे Telegram चैनल Proxy Gyan पर मिल जाएगा, तो आप वहां से क्लास के PDFs को you know in download कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब पहला जो आर्टिकल है वो बोलता है gig workers bill reading between the lines. ये आर्टिकल पेपर थ्री से रिलेटेड है। प्रीलिम्स के लिए हमें समझना है कि गिग इकोनॉमी क्या होती है और मेंस के लिए हमको समझना है कि what are the issues which are right now associated with gig workers in India and what the bill is all about. Rajasthan ने गिग इकोनॉमी, गिग वर्कर्स के लिए एक बिल रिलीज किया है, लॉन्च किया है, बट उसमें भी चार मेजर इश्यूज हैं जो इस आर्टिकल में ऑथर ने दर्शाए हैं।
तो इसीलिए हम उन, उन इश्यूज को, उन प्रॉब्लम्स को समझेंगे। सबसे पहले आप स्क्रीन पे देखेंगे, समझते हैं कि आर्टिकल बोलता क्या है। आर्टिकल पढ़ने, पढ़ना भी एक कला होता है अपने आप में। अगर आपको ये कला आ जाती है तो आर्टिकल पढ़ना ईजी हो जाता है। First of all, the article is about Rajasthan government introduced the Rajasthan platform-based gig workers registration and welfare bill 2023. Rajasthan government first government है जिसने गिग वर्कर्स के लिए एक वेलफेयर बिल लॉन्च किया है। ठीक है, ये रजिस्ट्रेशन और वेलफेयर बिल है। अब इसका एम क्या है ये समझते हैं। Aim of this bill is to ensure social security for gig workers. आपको पता है गिग वर्कर्स कौन होते हैं? जो साइड हसल करते हैं। फॉर एग्जांपल जोमैटो के एम्प्लॉइज हो गए, वो दिन में जोमैटो का, अ, डिलीवरी मैन की तरह काम कर रहे हैं, शाम को जेप्टो के साथ काम कर रहे हैं, बीच में कहीं कहीं अपने ड्राइविंग, अ, you know drivers के तौर पे काम कर रहे हैं या वॉचमैन के तौर पे काम कर रहे हैं। मैंने देखा था मेरे सोसाइटी में एक वॉचमैन था जो रात को तो नाइट वॉचमैन की ड्यूटी करता था और सुबह वो जोमैटो का डिलीवरी मैन के तौर पर काम किया करता था। क्यों? क्योंकि उसको एक साइड में अलग से इनकम सोर्स चाहिए थी, because at this position income जितनी ज्यादा सोर्सेज लोगों के पास हो उतना ज्यादा उनको अपने you know खर्चे, अपने फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठाने में हेल्प मिलती है। इसे हम गिग वर्कर बोलते हैं या गिग इकोनॉमी बोलते हैं। ठीक है, अब इस बिल के अंदर भी इन तीन ऑथर्स ने, सनी जोहोजे, इंदु पूर्णिमा एंड पी रघुपति, इन तीनों ऑथर्स ने, अ, चार मेजर इश्यूज जो हैं वो आइडेंटिफाई किए हैं, जिसकी वजह से जो बिल का रीच है या बिल का इंटेंट है वो फुलफिल नहीं हो पा रहा है। तो क्या ऐसे मेजर इश्यूज हैं, चलिए समझते हैं। तो पहला मेजर इशू है वो है, the first issue arises from the definition of a gig worker and aggregator in the bill. जो गिग वर्कर है और जो जॉब प्रोवाइड कर रहा है या डेटा स्टोर कर रहा है, उन दोनों की डेफिनेशंस क्लियर नहीं है। बेसिकली ये बिल एक वेलफेयर बिल है, so it is motivated and inspired by the code on social security 2020। Basically ये बिल जो है it defines a gig worker as a person who performs work और participates in a work arrangement and earns from such activities outside of traditional employer-employee relationships and who works on a contract that results in a given rate of payment. Basically, gig worker एक ऐसा वर्कर है जो इस तरीके के वर्क अरेंजमेंट में इन्वॉल्व है जहां पर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप नहीं होता है, क्योंकि वो एक ही, अ, एक ही ऑर्गेनाइजेशन का एम्प्लॉय नहीं है, साइड हसल फ्रीलांसिंग के तौर पर वो अलग-अलग एम्प्लॉयज के साथ काम कर रहा है, एम्प्लॉयर्स के साथ काम कर रहा है। So he is not in a traditional, uh, employer employee relationship, ठीक है। एंड उसको एक given rate of payment fix की जाती है। फॉर एग्जाम्पल जोमैटो में पर डिलीवरी पच्चीस रुपए, अ, फिक्स किए गए हैं, ठीक है। तो एक यहाँ पर, या फिर आप किसी इंस्टीट्यूशन में काम कर रहे हो, आप एक से ज्यादा इंस्टीट्यूशन में काम कर रहे हो, तो आपकी पर आवर की जो सैलरी है वो फिक्स की गई है कि पर आवर आपको इतना पैसे मिलेंगे, या एक वीडियो के आपको इतने पैसे मिलेंगे। आप एक लेक्चर अपलोड करोगे you will get five hundred rupees और six hundred rupees depending on your experience and work quality, okay. तो इस यहाँ पर एक फिक्स मंथली सैलरी नहीं है, traditional employer employee management system नहीं है।
Then it defines an aggregator as a digital intermediary and includes any entity that coordinates with one or more aggregators for providing the services. अब एग्रीगेटर कौन है? अगर किसी को गिग वर्कर की सर्विस प्रोवाइड करवानी है किसी इंस्टीट्यूशन को, तो वो बीच का जो मिडल मैन होगा वो एग्रीगेटर होगा, जो उन लोगों का डेटाबेस, गिग वर्कर्स का डेटाबेस तैयार करेगा कि भैया ये इंसान इन चीजों को कर लेता है, ये इंसान, इंसान की एड्रेस वगैरह ये है और ये इन एक्टिविटीज में माहिर है, उसके अकॉर्डिंग वो इंस्टीट्यूट्स को उनकी सर्विस प्रोवाइड करवाएगा। तो ये हो गया एग्रीगेटर की डेफिनेशन। अब यहाँ पर समझना यह है कि ये डेफिनेशन क्लियर क्यों नहीं है। These definitions are far from clear and binding in treating the aggregator as employer. ठीक है, यानी कि एग्रीगेटर एम्प्लॉयर नहीं है, उसमें कोई क्लैरिटी नहीं आ रही है। ठीक है, तो गिग वर्कर्स जो हैं they would be seen as contractors और सेल्फ एम्प्लॉयड, उनको एम्प्लॉइज तो माना ही नहीं जाएगा एग्रीगेटर के द्वारा। यहाँ पर देखो बीच में क्या है, एक एजेंसी है जो आपको मेड की सर्विस प्रोवाइड कर रही है, तो वो जो एजेंसी हमें पता है कि भैया ये, uh, you know they are the employers and they are employing these uh, maids and they are providing their services to other homes and other institutions. But यहाँ डेफिनेशन इतनी, uh, अनक्लियर है कि ऐसा लग रहा है कि ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे लोग काम कर रहे हैं। यहाँ पर अगर कोई कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे काम कर रहा है तो उसको एज एम्प्लॉय समझा ही नहीं जाएगा। अगर वो एम्प्लॉय नहीं है, लेबर नहीं है, तो फिर उसको जो बेनिफिट्स है बिल्स के या वेलफेयर जो स्कीम्स है उसके लिए वो उसको प्रोवाइड ही नहीं करवाई जाएगी। That is the problem. ठीक है, तो यहाँ पर जो लेबर कोड के सोशल वेलफेयर बेनिफिट्स हैं वो नहीं पहुँच पाएँगे गिग वर्कर्स तक, क्योंकि डेफिनेशन में ही कमी है, डेफिनेशन में लूप होल है। डेफिनेशन बता रहा है कि गिग वर्कर्स तो एक तरीके से कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम करते हैं, पैसा लेते हैं, चले जाते हैं, तो उन तक वेलफेयर स्कीम्स या वेलफेयर, अ, मेजर्स कैसे पहुंचाए जाएँगे, है ना। तो ये प्रॉब्लम आ रही है। सेकंड इशू क्या है ये समझते हैं। यहाँ देखेंगे, by not defining the gig workers as employees, bill is limited in its ability to integrate existing labor laws into its coverage. Ambit मतलब कवरेज। अब भाई जब गिग वर्कर्स एम्प्लॉइज ही नहीं है तो फिर यहाँ पर उनके लिए एम्प्लॉय वेलफेयर स्कीम्स कैसे एप्लीकेबल होंगी, है ना। वैसे तो ये बिल जो है वो बोल रहा है it is about registration and welfare, but registration कैसे करें जब वो, अ, you know, अ, टास्क बेसिस पे काम कर रहे हैं, फ्रीलांसिंग की तरह काम कर रहे हैं, that is the issue. तो यहाँ पर डेफिनेशन की क्लैरिटी चाहिए, ये पॉइंट यहाँ इंपॉर्टेंट है। थर्ड इंपॉर्टेंट इशू क्या है, the bill aims to create, the bill aims to create database of gig workers where details of all workers onboarded or registered with the platform would be transferred to proposed gig workers welfare board. एक डेटाबेस बनाया जाएगा इस बिल के हिसाब से, जहाँ पर सभी गिग वर्कर का नाम, डिटेल, अ, जो भी रजिस्टर्ड है तो या ऑनबोर्डेड है, उन सब का डिटेल, सारी इंफॉर्मेशन इस डेटाबेस में मेंशन्ड होगी। ठीक है। But such a database which is maintained by the board does not withstand the duration or time of engagement. यहाँ पर ये पॉइंट लिखा ही नहीं हुआ कि मान लो राकेश काम कर रहा है as a gig worker with Zomato, तो कितने टाइम तक काम कर रहा है, कितने आवर्स देता है, ये इस डेटाबेस में मेंशन करने की कोई भी प्रोविजन इस बिल के अंदर नहीं दिया हुआ है।
ठीक है, because of which there is lack of clarity कि भाई अगर मान लो दो से पाँच राकेश जोमैटो के साथ काम कर रहा है बट डेटाबेस में ये चीज मेंशन नहीं है, तो उसी टाइम पर कोई और एग्रीगेटर राकेश को कहीं और काम देने की बात करने लगेगा कि आप जेप्टो के साथ दो से पाँच काम करो। अब इससे क्या होगा, delay in the process of hiring हो जाएगी, है ना, जब दोनों ही एग्रीगेटर्स को पता ही नहीं है कि राकेश का फिक्स टाइम ऑफ वर्किंग क्या है। So whether the worker continue to be with the platform और not, the registration is valid for perpetuity registry. और हाँ, अगर कोई मान लो जोमैटो से हट गया, राकेश ने जोमैटो से काम करना छोड़ दिया, पर वो डेटाबेस में अपडेट ही नहीं करने का प्रोविजन है यहाँ पर, मतलब डेटाबेस के बारे में कोई प्रोविजन ही नहीं है, तो जब डेटाबेस में इंफॉर्मेशन अपडेटेड ही नहीं होगी तो क्या होगा कि भाई पता ही नहीं चलेगा कि इस इस कंपनी के साथ राकेश अभी भी काम कर रहा है या नहीं, है ना। That will also pose as an impediment. अब लास्ट इशू यहाँ पर क्या बताया जा रहा है ऑथर्स के द्वारा, fourth issue is The bill at its core aims to guarantee social security to platform-based gig workers by constituting a representative welfare board. Bill में लिखा हुआ है कि एक representative welfare board बनाया जाएगा उनके social security को guarantee करने के लिए। And it brings in eight aggregators और primary employers based service under its remit, but it is not defining what is social security and what are welfare measures. लिख तो दिया बिल के अंदर कि हम social security provide करेंगे, welfare measures प्रोवाइड करेंगे, बट उनको डिफाइन ही नहीं किया। जब आपने डिफाइन ही नहीं किया, अगेन क्लैरिटी की कमी है, लोगों को कैसा पता चले कि कौन से वेलफेयर मेजर हमें मिलने वाले हैं, किस तरीके की सिक्योरिटी हमें मिलने वाली है। That is the whole issue about this bill. Bill बना दिया बट ऐसा लग रहा है कि जल्दबाजी में बिल बना है क्योंकि यहाँ पर डेफिनेशन ही क्लियर नहीं है, तो इसको मिसयूज भी किया जा सकता है to some extent. All right, तो दिस इज द प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम ये बिल फेस कर रहा है इस वक्त। चलिए सेकंड इंपॉर्टेंट आर्टिकल के ऊपर आ जाते हैं, election commission autonomy in the cross hairs. ये आर्टिकल पहले भी हमने डिस्कस किया था कि इलेक्शन कमीशन को लेकर प्रॉब्लम यहाँ पर क्या आ रही है। नाउ बेसिकली मार्च टू में सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट पास किया था कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करेंगे चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अदर इलेक्शन कमिश्नर्स को, ठीक है, based on a committee's recommendation. एक कमिटी को एक कमिटी स्थापित की जाएगी जो कि रिकमेंड करेगी इस तरीके के अपॉइंटमेंट को, जिस कमिटी में प्राइम मिनिस्टर होने थे, leader of opposition party, largest opposition party होनी थी और यहाँ पर सीजेआई होने थे। बट गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली राज्यसभा में एक बिल प्रस्तुत किया है, एक बिल you know रखा है सामने, and that bill is CEC and other election commissioners bill 2023, जिसके अंदर गवर्नमेंट बोल रही है इस कमिटी में, सिलेक्शन कमिटी में सिर्फ प्राइम मिनिस्टर होगा, leader of opposition party and एक यूनियन कैबिनेट मेंबर होगा जिसको प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करेंगे। दैट इज द इशू कि यहाँ पर गवर्नमेंट अपना अपर होल्ड स्थापित करने की कोशिश कर रही है when it comes to appointing the CECs and other ECs. So basically it is undermining the independence of CEC, undermining the independence of judiciary. जब आप सीजेआई को हटाने की बात कर रहे हो सिलेक्शन कमिटी से, इसका मतलब आप जुडिशरी की जो बात है, जो से है, उसको अंडरमाइन कर रहे हो। That is the entire conflict all about. Okay, तो ये मैंने यहाँ पर पैराग्राफ बहुत अच्छे से हाईलाइट किया है, इसको हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो आप इसको एक बार फिर से रिवाइज कीजिएगा इस पर्टिकुलर हाईलाइटेड पैराग्राफ के थ्रू जो मैंने Proxy Gyan के Telegram चैनल पे अपलोड भी किया है। बहुत बेसिक है ये, हमने पहले भी कवर किया है, तो इसको आप समझना इजी हो जाएगा। लास्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल के ऊपर आते हैं, Pragyan confirm sulphur near south pole of moon. ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूपीएससी या बीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, प्लीज इस आर्टिकल को इग्नोर मत कीजिएगा। बेसिकली दी आर्टिकल सेज कि चंद्रयान थ्री मिशन जो अभी सक्सेसफुल हुआ है, साउथ पोल ऑफ मून पर उसकी सॉफ्ट लैंडिंग हुई है। चंद्रयान मिशन में एक प्रज्ञान रोवर था जो हमने डिस्कस किया था ना चंद्रयान थ्री के लेक्चर वीडियो में। तो प्रज्ञान रोवर ने क्या कंफर्म किया है, एग्जिस्टेंस ऑफ सल्फर। मून की सतह पर साउथ पोल में सल्फर पाया गया है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। और ये किसके थ्रू यू नो डिस्कवरी हुई है, laser induced breakdown spectroscopy instrument के थ्रू, जिसको लिप्स बोलते हैं। बेसिकली लिप्स क्या करता है, लेजर पल्सेस का यूज करता है मटेरियल्स को एनालाइज करने के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या करता है ये, ये hot localised plasma you know use करता है, जिसकी लाइट से क्या होता है, मटेरियल के ऊपर इसकी प्लाज्मा की लाइट पड़ती है और इस लाइट के थ्रू एलिमेंटल जो कॉम्पोजिशन है, यानी कि किस एलिमेंट से वो प्रोडक्ट, वो चीज बनी है, उसको एनालाइज किया जाता है लिप्स के द्वारा। अब इस एनालिसिस से रिवील हुआ है कि यहाँ पर चाँद के साउथ पोल में एल्यूमिनियम जैसे एलिमेंट्स पाए गए हैं, sulphur, aluminium, calcium, chromium, iron, titanium, ये ल्यूनर सरफेस पे एलिमेंट्स पाए गए हैं। हाइड्रोजन की अभी मौजूदगी चल रही है, सर्च किया जा रहा है, अभी इन सीटू मेजरमेंट्स चल रहे हैं, जिसके थ्रू सिर्फ sulphur, aluminium, calcium, iron, chromium, titanium, manganese, oxygen अभी पाए गए हैं, डिस्कवर किए गए हैं। ऑक्सीजन इज ऑल्सो इंक्लूडेड। तो आप देखेंगे काफी इंपॉर्टेंट डिस्कवरी है जो यहाँ पर चाँद की सतह पर की गई है। So this was all about today's the most important articles जो हमने पढ़े। इसके पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल Proxy Gyan पर मिल जाएँगे, जरूर वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, उम्मीद करती हूँ ये लेक्चर्स आपको पसंद आ रहे हैं, आप एंजॉय कर रहे हो इन लेक्चर्स को। On this note we are wrapping up the class everyone. Thank you and have a wonderful day ahead. नमस्ते।